हेलो बच्चों, आज से हम लोग पढ़ेंगे class 10th की Electricity. और इस वीक मैं आपको तीन चैप्टर पढ़ाऊंगा। Electricity पढ़ाऊंगा मैं आपको, मैं आपको केमिस्ट्री में पीरियोडिक क्लासिफिकेशन एलिमेंट पढ़ाऊंगा और मैं आपको एक चैप्टर और पढ़ाऊंगा हेरिडिटी। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं Electricity और पूरा का पूरा चैप्टर कंप्लीट करके रिवाइज करके मैं आपको देने वाला हूं Electricity में, जिसमें सबसे पहला टॉपिक है जिसको कहते हैं CONCEPT of charge. जानते हैं charge होता क्या है? Charge is the fundamental property of any matter and it can create by loss and gain of an electron. किसी भी एटम से इलेक्ट्रॉन के लॉस होने से, इलेक्ट्रॉन के गेन होने से charge क्रिएट होता है, लेकिन हर एक मैटर के अंदर कुछ ना कुछ अमाउंट में charge प्रेजेंट होता है। उसी फंडामेंटल प्रॉपर्टी को हम लोग क्या कहते हैं? Charge कहते हैं, और जिसको हम स्मॉल क्यू या कैपिटल क्यू से क्या करते हैं, डिनोट करते हैं। तो हमने बताया कि charge can create by loss and gain of electron. तो अगर कोई भी एटम, ये अगर एक एटम ए है जो इलेक्ट्रॉन का क्या करता है भाई, इलेक्ट्रॉन का अगर ये लॉस करता है तो इलेक्ट्रॉन के लॉस करने के बाद इसके ऊपर पॉजिटिव charge आएगा जिसको ए प्लस कहते हैं। और अगर यही एटम इलेक्ट्रॉन क्या करता है आपका, यही एटम इलेक्ट्रॉन गेन करता है तो इसके ऊपर आपका एक नेगेटिव आएगा जिसको हम लोग नेगेटिव charge कहते हैं। तो charge है क्या? It's a fundamental property, मतलब हर एक मैटर के अंदर होता है, लेकिन ये तभी क्रिएट होता है जब इलेक्ट्रॉन का लॉस हो या इलेक्ट्रॉन का गेन हो। मतलब charge का क्रिएशन इस बात पे डिपेंड करेगा कि वो एटम कितना इलेक्ट्रॉन लॉस करता है या कितना एटम इलेक्ट्रॉन क्या करता है, गेन करता है। ये बात आपको पता होना चाहिए। Q is directly proportional to electron. अब जब भी हम किसी भी प्रोपोर्शनल साइन को हटाते हैं बेटा, इक्वल का साइन लगाते हैं और उसके साथ हमेशा एक कांस्टेंट आता है। यहाँ जो कांस्टेंट आएगा उसको स्मॉल एन कहेंगे, तो एन इंटू ई हो जाएगा, तो क्यू इक्वल टू हो जाएगा एन इंटू ई, जहाँ एन क्या है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन। इस एन को कहते हैं हम लोग क्या, एन को कहते हैं नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो charge क्या है? Charge is the fundamental property of any matter and it can create by loss and gain of electron, जहां Q equal to N E सबसे पहला मैथमेटिकल एक्सप्रेशन आया। इस पे बहुत सारे न्यूमेरिकल पूछे जाते हैं, बट न्यूमेरिकल सेक्शन में अलग से लूंगा, आज केवल थ्योरेटिकल पोर्शन पे बात करेंगे। फिर हम बात करते हैं charge की यूनिट के बारे में। तो अगर यूनिट का charge देखेंगे, charge ऑफ यूनिट देखेंगे, unit of charge, unit of charge बेटा कूलाम्ब होता है, जिसको कैपिटल सी से हम लोग क्या करते हैं, डिनोट करते हैं। अब इसके बाद हम charge में और एक बात समझते हैं। Charge में समझते हैं टाइप ऑफ charge. Charge दो तरह से होते हैं, एक पॉजिटिव charge होता है, ये क्या होता है आपका निगेटिव charge होता है। प्रॉपर्टी ऑफ charge के बारे में अगर हम बात करेंगे तो हमको पता होना चाहिए कि लाइक charge, एक जैसे charge एक दूसरे को क्या करते हैं, लाइक charge एक दूसरे को रिपेल करते हैं। मतलब अगर नेगेटिव नेगेटिव के पास आएगा तो इन दोनों में क्या होगा, रिपल्सन होगा, एक दूसरे से दूर जाएंगे। और अगर पॉजिटिव पॉजिटिव के पास आएगा तब इनके दोनों में रिपल्सन होगा, ये दोनों एक दूसरे के दूर जाएंगे। मतलब like charge repel to each other. और दूसरी बात करते हैं अगर अनलाइक charge के बारे में, तो अनलाइक charge हमेशा एक दूसरे को क्या करता है, unlike charge attract to each other. मतलब अगर एक नेगेटिव है और एक पॉजिटिव है तो हमेशा दोनों एक दूसरे को क्या करने वाले हैं, अट्रैक्ट करने वाले हैं। And this is the concept of charge. Hopefully समझ में आ गया होगा। इसके बाद हम लोग दूसरा टॉपिक पढ़ते हैं जिसको कॉन्सेप्ट ऑफ इलेक्ट्रिकल करंट के नाम से जानते हैं बेटा।